कील मुहा से पिंपल्स की प्रॉब्लम जवाने में कोमन होती है और 15-25 साल की बीच तो लगभग सभी को पिंपल्स निकलते हैं किसी को ज़्यादा स्ट्रेस से या जेनरिकली भी ये प्रॉब्लम होती है ऐसा हमने हजारों लाखों लोगों की जीवन में देखा है तो जिनको ये पिंपल्स की प्रॉब्लम किसी भी कारण से है चाहे वो जेनिटिक है चाहे वो जवानी के कारण से है तो किसी भी तरह की पिंपल्स होने पर एक तो पानी का प्रियोग ज़्यादा करें हरी सबजियों का प्रियोग ज़्यादा करें और उसमें भी खास करके लोकी का जूँख सीदी पीसे के आउले की रसके साथ तो और अच्छी बात है जितने भी गरम मसाले हैं या गरम चीजे हैं उससे पिमपल्स बहुजादा हो जाते हैं वैसे तो किसी किसी को गुड़ खाने से ज्यादा पिमपल्स हो जाते हैं सुबह उठकर के पानी जरूर पियें दिन में तीन सी चार लिटर लिकेट पानी आपके सिरे में जरूर जाना चाहिए और पिमपल्स के इलाज के तोर पर आईरवेद में ही इसकी प्रभावशाली ओशदी है इसका पूरा उपचार है अहरोपेथ में जो दवाएं दी जाती है उससे ततकाल आपको से लाप पा सकते हैं अब बहुत जादा पिमपल्स होने पर तो श्टिराइट दे दिया जाता है जो बहुत डिंजर्स होता है उसे डियापटीज हो जाता है और उससे हमारी हड़ियां कमज़र हो जाते हैं पूरा इम्मेंस सिस्टम हमारा उससे खराब हो जाता है तो पिमपल्स के लिए सबसे अच्छा होता है घरेलू उपचार के तोर पर तो आप नेम के पत्ते पांसाद सबसे खा सकते हैं और चिरायता का गिलोई का पानी पी सकते हैं वह पिमपल्स के लिए बहुत अच्छा होता है काया कल पोटी हम बनाते हैं उससे हमने देखा है दो दो गोली सुबह शाम खा लेते हैं खाली पेट तो उससे पिमपल्स ठीक हो जाते हैं अलिवेरा जेल लगाने से भी पिमपल्स में जबरतस दिलाब होता है और जिनकी आलिवेरा पीना भी और अलिवेरा जेल लगाना भी ये दोनों ही पिमपल्स के लिए बहुत अच्छे होता है कायकल्पकवाथ पिया भी जा सकता है जिनको ज़्यादा पिमपल्स की प्रब्लम रहती है वो एक चमचे एक लाश माने में पकाई हैं और पचास कर मेरे जातों च्छन की पीले मामन जिस्ठाराद्यारिष्टा और खदिरारिष्टा ये दोनों ही पिमपल्स के लिए बात अच्छे हैं इनका भी उप्योग करके आप पिमपल्स से बच सकते हैं ऐसे बहुत सी चीजे हैं जिनको जैसे मशूर की डाल है उसको अटा है उसको पाने में ब्यूग करके लगा दिया उससे भी बच जाते हैं पिमपल्स से और पका हुआ पपीता पका हुआ केला उसका भी आप लेप लगाते हैं उसे भी आप बज़ जाते हैं इसे पिंपल्से और खीरा भी लगाते हैं उसे विठंडक मिलती है चमडी को और उसे सफाई हो जाती है पिंपल्स से लेकर के सभी प्रकार के चर्म रोगों में प्रणयाम अदभूत लाब करता है जिनको वर्षों से पिंपल्स होते थे जिनको दस दस पंदरे पंदरे साल से सुराइसिस की प्रब्लम थी एक्जिमा की प्रब्लम थी यहां तक की लिकोडर्मा और स्क्रोडर्मा की प्रब्लम थी उनको भी हमने प्रणायम से अच्छा किया इसलिए जिनको भी पिंपल्स या और भी कोई भी चर्म रोग है स्किन डिस आउडर से विस्सभी भस्त्री का कपालभाती बाहिये प्रणायम और अनुलोम-बिलोम प्रणायम तो जरूर किया करें ब्रहाम लिद्गीत प्राणयम भी बहुत जरूरी है स्किन रोगों के लिए क्योंकि चर्म रोगों का एक बहुत बड़ा कारण स्ट्रेस भी है तो प्राणयम से हम तनाव मुक्त हो जाते हैं और प्राणयम से हमारा लीवर भी अच्छा हो जाता है और जब आप स्ट्रेस फ्री होते हैं और आपका लीवर अच्छा होता है तब आप चर्म रोगों से बच जाते हैं इसलिए भस्री का ये पांच मिनट और कबाल भाती 10-15 मिनट होसे की तो बहुत प्राणयम भी कर लेना तिन सी पांच बार फिर अनुलो मिलों 10-15 मिनट फिर ब्रामरी और रुदगीत तीन तीन बार पांच माच बार जरूर करें तो आपको न तो पिंपल्स होंगे और नहीं कोई और दूसरी स्किन डिसोडर्स प्रामरी और नहीं कोई पिंपल्स